हेलो स्टूडेंट, मैं शैलेंद्र कुमार आज आपके लिए लेकर के आया हूँ फिर से measurement and different measuring tool. इसमें पहले मैं आपको टाइप्स ऑफ यूनिट के बारे में पढ़ा चुका हूँ। आज मैं आपको मेजरिंग मेथड के बारे में बताऊंगा। मेजरिंग मेथड यानी माप लेने की विधियाँ। देखिए, माप लेने की कितनी विधियाँ, माप लेने की हमारी तीन विधियाँ होती हैं। पहली आती है प्रत्यक्ष, ठीक है, और दूसरी आती है अप्रत्यक्ष, और तीसरी आती है तुलनात्मक माप। जो प्रत्यक्ष माप होती है, ये माप हम किसी भी चीज़ को डायरेक्ट माप लेते हैं तो उसे कहते हैं प्रत्यक्ष माप। इसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? Steel rule, micrometer, vernier caliper और बेवल प्रोटेक्टर का। और दूसरी आती है अप्रत्यक्ष माप, जिसे बोलते हैं हम इनडायरेक्ट माप। इनडायरेक्ट माप लेने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? कैलिपर, डिवाइडर, बेवल गेज और टेलीस्कोपिक गेज। देखिए, कोई भी हम माप लेंगे तो हमने किसी माप को लेना है तो हम क्या करेंगे, कैलिपर से मापेंगे और फिर उसको हम स्टील रूल या फिर वर्नियर पे देखेंगे। तो इससे ये कौन सी माप होगी हमारी? अप्रत्यक्ष माप, इनडायरेक्ट माप। और दूसरी या तीसरी आती है हमारी तुलनात्मक माप। तुलनात्मक माप, देखिए तुलनात्मक माप क्या होती है? किसी भी चीज़ की तुलना करना, जैसे डायल टेस्ट इंडिकेटर। अब हम बात करेंगे साधारण मापक यंत्र की, जनरल मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट। देखिए, साधारण मापक यंत्र क्या होते हैं? विभिन्न प्रकार के इंजीनियरिंग उद्योग में वस्तुओं को मापने की आवश्यकता होती है, जिसके लिए साधारण मापक यंत्र या सूक्ष्म मापक यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं। ये निम्न तीन प्रकार के होते हैं। जो साधारण मापक यंत्र होते हैं वो हमारे कितने प्रकार के होते हैं? तीन टाइप के। इसमें जो पहला आपको मैं बताऊंगा, पहला ये है लंबाई मापने वाले यंत्र। लंबाई मापने वाले यंत्र, जॉब की लंबाई मापने के लिए विभिन्न प्रकार के यंत्रों का प्रयोग किए जाते हैं। इन इनकी लंबाइयाँ भी अलग-अलग होती हैं, जो कुछ निम्न हैं। जो लंबाई मापने वाले यंत्र होते हैं आपके होता है जैसे स्टील रूल। देखिए, स्टील रूल जो होते हैं अधिकतर लकड़ी के प्रयोग किए जाते हैं, जिन पर इंचेस या एमएम के निशान बने होते हैं। ठीक है, यहाँ सॉरी सेंटीमीटर दे रखा है, इंच और सेंटीमीटर में बने होते हैं, उसे एमएम भी बोल देते हैं, बने होते हैं। प्रयोग, इसका जो प्रयोग करते हैं वो कारपेंटर या पैटर्न मेकर करते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं। स्टील रूल आपके कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एक होते हैं सीधे सीधे रूल, जिसे बोलते हैं स्ट्रेट रूल, और दूसरा होता है folding rule. Folding rule, folding rule जो होता है एक से दो मीटर तक लंबाई तक माप सकते हैं और ये पंद्रह से तीस सेंटीमीटर तक फोल्ड किया जा सकता है। अब हम बात करेंगे स्टील रूल के बारे में। देखिए, स्टील रूल, स्टील रूल क्या होता है? स्टील रूल आपका जो मटेरियल होता है, स्टील रूल का मटेरियल प्रायः स्प्रिंग स्टील है, स्टेनलेस स्टील या हाई कार्बन स्टील का बनाया जाता है। जो आपका स्टील रूल बनाया जाता है प्रायः स्प्रिंग स्टील का बनाया जाता है, ठीक है। इसका जो साइज होता है हमारे स्टील रूल का पंद्रह सेंटीमीटर या तीस सेंटीमीटर तक पाए जाते हैं। आपने जनरली देखे होंगे जो आप यूज़ करते हो स्टील रूल जो आपके होते हैं वो पंद्रह सेंटीमीटर या तीस सेंटीमीटर तक के होते हैं। जो पंद्रह सेंटीमीटर के होते हैं वो इंच में छः इंच होते हैं और तीस सेंटीमीटर वाले आपके बारह इंच वाले होते हैं, ठीक है। जो स्टील रूल होता है जो बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट पूछा जाता है, स्टील रूल की लिस्ट काउंट। स्टील रूल की लिस्ट काउंट कितनी होती है? Zero point five M M या हाफ एम एम और इंच में एक बटे चौंसठ इंच होती है, ठीक है। Standard steel rule, standard steel rule जो होता है हमारा स्टैंडर्ड स्टील रूल साधारण कार्यों के लिए प्रयोग किए जाते हैं हमारे। अब बात करेंगे हम लचीला स्टील रूल। लचीला स्टील रूल यानी flexible steel rule. Flexible steel rule देखिए इसका जो प्रयोग होता है वक्र सतहों की लंबाई मापने के लिए किया जाता है। जो फ्लेक्सिबल होता है उसका किसके लिए प्रयोग किया जाता है? वक्र सतहों की लंबाई मापने के लिए। और फिर पतला स्टील रूल यानी कि narrow steel rule. Narrow steel rule का प्रयोग कहाँ किया जाता है? पतली नाली, ग्रूव या खांचा या बंद ड्रिल हुए छेदों की माप लेने में किसका प्रयोग किया जाता है? नैरो स्टील रूल का। इसकी जो चौड़ाई होती है, प्रायः जो नैरो स्टील होता है, जो छोटा होता है, इसकी चौड़ाई पाँच एम एम होती है। फिर हम बात करेंगे हुक रूल की। हुक रूल का प्रयोग कहाँ किया जाता है? हुक के कारण किसी सुराग या पाइप के अंदर किनारे से आसानी से माप ली जाती है तथा इनसाइड कैलिपर और डिवाइडर पर साइज सेट करने में जो होता है हुक रूल का प्रयोग किया जाता है। अब हम बात करेंगे कैलिपर रूल। कैलिपर रूल का प्रयोग स्टैंड जॉब की माप लेने में किया जाता है। अब देखिए इसमें जब बात करते हैं हम श्रिंक रूल। श्रिंक रूल बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इससे ज़रूर पूछा जाता है। देखिए श्रिंक रूल जो होता है, श्रिंक रूल का प्रयोग कहाँ किया जाता है? पैटर्न मेकर्स करते हैं। श्रिंक रूल का प्रयोग कौन करते हैं? पैटर्न मेकर्स करते हैं फोर्जिंग कार्य में, ठीक है। और जो नोट, जो नोट है इसमें ये दे रखा है इंच वाले निशान स्टैंडर्ड इंच से कुछ बड़े होते हैं। जो इसके इंच वाले निशान होते हैं वो स्टैंडर्ड इंच से कुछ बड़े होते हैं। ये निशान कार्य के अनुसार एक बटा दस इंच से सात बटे सोलह इंच तक प्रति फुट बड़े रखे जाते हैं। एग्जाम्पल कास्ट आयरन के लिए एक परसेंट, स्टील के लिए दो point one percent, copper brass या एल्युमिनियम के लिए वन पॉइंट सिक्स परसेंट, ठीक है। शॉर्ट रूल, अब हम बात करते हैं शॉर्ट रूल की। शॉर्ट रूल का प्रयोग अधिक गहराई पर माप लेने में किया जाता है। डेप्थ रूल का प्रयोग तंग स्थानों पर माप लेने के लिए किया जाता है। की शीट रूल का प्रयोग जो करते हैं हम, की शीट रूल का प्रयोग बेलनाकार जॉब पर समांतर लाइन खींचने के लिए की शीट रूल का प्रयोग किया जाता है। इसकी जो आकृति होती है एंगल आयरन की तरह होती है। करेंगे हम, अब बात करेंगे हम स्टील टैप। स्टील टैप जो होता है ये लचीला होने के कारण कोई भी प्रोफाइल आसानी से मापी जा सकती है। जो स्टील टैप होता है उससे हम किसी कोई भी प्रोफाइल को हम आसानी से माप सकते हैं।
क्योंकि ये लचीला होता है। स्केल, स्केल का प्रयोग ड्राफ्टमैन द्वारा मानचित्र या ड्राइंग बनाने में किया जाता है। ठीक है, अब हमने पढ़ा था कि साधारणता साधारणता मापक यंत्र तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमने पढ़ा लंबाई मापने वाले यंत्र। अब नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको कोण मापने वाले यंत्र के बारे में जानकारी दूंगा। धन्यवाद।